Team इंडिया मौजूदा समय में कप्तान रोहित शर्मा की अगुवाई में इंग्लैंड के खिलाफ पाँच टेस्ट मैचों की सीरीज खेल रही है। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेलने के लिए चीफ सेलेक्टर अजीत अगरकर ने 16 सदस्यीय टीम स्क्वाड का ऐलान किया है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि टीम इंडिया के स्क्वाड में एक ऐसे खिलाड़ी का नाम नहीं है जिन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर टीम इंडिया के लिए 5000 टेस्ट रन बनाए हैं। इसके बावजूद भी टीम इंडिया के मौजूदा कप्तान रोहित शर्मा और टीम इंडिया के पूर्व कप्तान Virat Kholi ने इस दिग्गज भारतीय खिलाड़ी के साथ नाइंसाफी की है और ऐसा माना जा रहा है कि अब यह दिग्गज भारतीय बल्लेबाज जल्दी इंटरनेशनल cricket से संन्यास का ऐलान कर सकता है। टीम इंडिया के दिग्गज बल्लेबाज अजिंक्य रहाणे ने टेस्ट cricket में भारत के लिए पिचासी टेस्ट मैच खेले हैं। टीम इंडिया के लिए खेले पिचासी टेस्ट मैच में अजिंक्य रहाणे ने अड़तीस दशमलव चार छह की औसत से बल्लेबाजी करते हुए पाँच हज़ार सतहत्तर रन बनाए हैं। लेकिन पिछले साल जुलाई महीने में हुए वेस्टइंडीज दौरे के बाद से दिग्गज भारतीय बल्लेबाज अजिंक्य रहाणे को टीम इंडिया के लिए खेलने का मौका नहीं मिल रहा है। ऐसे में माना जा रहा है कि टीम इंडिया के पूर्व कप्तान अजिंक्य रहाणे जल्दी इंटरनेशनल लेवल से संन्यास का ऐलान कर सकते हैं। टीम इंडिया के लिए टेस्ट cricket में साल 2013 में अपना इंटरनेशनल डेब्यू करने वाले स्टार बल्लेबाज अजिंक्य रहाणे को साल 2020 के बाद से टीम इंडिया के लिए टेस्ट cricket में निरंतर रूप से खेलने का मौका नहीं मिला है। बीते तीन वर्षों में अजिंक्य रहाणे ने टेस्ट cricket में जितने भी मुकाबले खेले, इस दौरान उनके प्लेइंग इलेवन में जगह को लेकर हमेशा तलवार लटकी रही। ऐसे में हम ये कह सकते हैं कि टीम इंडिया के पूर्व कप्तान Virat Kholi और मौजूदा कप्तान रोहित शर्मा अजिंक्य रहाणे के साथ नाइंसाफी कर रहे हैं।